हेलो स्टूडेंट्स, मैं उपेंद्र कुमार eAcademy के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूं। फिर से एक बार एसडीएम और सिविल सर्विस के क्वेश्चन आंसर सेशन हम करेंगे। तो आइए इंडस वैली सिविलाइजेशन के टॉपिक पर कुछ क्वेश्चन करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने है, हाँ सबसे पहला उसको हटा लीजिए जरा। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, देखिए जो इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस UPSC के एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन है कि regarding the Indus valley civilization consider the following statements. ये कुछ स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उनके बारे में देखना है और इसमें से करेक्ट चुनना है। इसमें स्टेटमेंट्स है, first, it was predominantly a secular civilization and the religious element, though present, religious element though present did not dominate the scene. पहला कि ये एक सेकुलर सिविलाइजेशन है, धर्मनिरपेक्ष सिविलाइजेशन है। धार्मिक तत्व तो थे, धार्मिक तत्व उपस्थित थे, लेकिन ये डोमिनेट नहीं करते थे, लोगों के जीवन को निर्धारित नहीं करते थे, कंट्रोल नहीं करते थे। दूसरा, during this period cotton was used for manufacturing textiles in India. यानी वस्त्र बनाने के लिए, कपड़े बनाने के लिए सूती का इस्तेमाल होता था। देखिए, आप हमारे साथ पढ़ाई किए होंगे इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो आपने देखा था कि नेचर जो था धर्म का वो निश्चित रूप से क्या था, नेचर जो था वो मटेरियल गेन के लिए था, किसी तरह का थोपना थोपा हुआ नहीं था, किसी तरह का वो डोमिनेट नहीं करता था लाइफ को। इस तरह का एविडेंसेस अभी नहीं है, इसलिए पहला और दूसरा दोनों सही है। So C is the correct answer. Next की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following character characterizes the people of Indus civilization? Which of the following characterizes the people of Indus civilization? IAS के एग्जाम में ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है 2013 के प्रीलिम्स में कि कौन सी विशेषताएं थी इंडस वैली के लोगों की। पहला, they possessed great places and temples, they worship, उनके पास बड़े-बड़े महल थे और मंदिर थे। दूसरा, they worshipped both male and female deities.
पुरुष और महिला दोनों देवताओं की पूजा होती थी। और तीसरा, they employed horse drawn chariots in welfare, यानी कल्याण के लिए रथ का इस्तेमाल करते थे। Sorry, they employed horse drawn chariots, chariots in warfare, युद्ध में, युद्ध में घोड़े के से खींचा हुआ रथ, रथ का इस्तेमाल करते थे जो घोड़ा खींचते थे। घोड़ा कॉमन यूज में नहीं था, ये तो सही नहीं है। पहला भी टेम्पल्स का एविडेंस नहीं है तो पहला भी सही नहीं है, लेकिन मेल और फीमेल दोनों देवताओं का एविडेंस आपके पास है। पशुपति शिवा, जिसको प्रोटो शिवा भी कहा गया है, मेडिटेशन करता हुआ योगी, मदर गॉडेस, ये सारे एविडेंसेस मिलते हैं। फर्टिलिटी कल्ट एविडेंस मिलता है। So two is the correct, so B is correct answer. Next one, which of the following pairs are correctly matched. इसमें देखिए कि एक तरफ कुछ साइट्स हैं, दूसरे तरफ उनकी कुछ विशेषताएँ हैं, फाइंडिंग्स है, और ये पूछा गया है कि कौन सही मैच है। लोथल, एंशिएंट डॉकयार्ड, बिल्कुल सही है। लोथल में बंदरगाह प्राचीन काल में मिला है। Sarnath, first sermon of Buddha, ये बहुत ही कॉमन चीज़ है, आप जानते हैं कि बुद्ध ने पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, ये भी सही है। Rajgir, lion capital of Ashoka, गलत है, राजगीर में लायन कैपिटल नहीं मिला है, वो भी सारनाथ में मिला है। तो तीन तो सही नहीं है। Nalanda, great seat of Buddhist learning, वहीं पर नालंदा यूनिवर्सिटी है, बुद्धिस्ट लर्निंग वहाँ होती है, बुद्धिज्म की पढ़ाई होती है, तो इसलिए 1 2 एंड 4 is correct. 1 2 4 C option देख लीजिए, 1 2 4 कहाँ है, सी में है। बी पहले आना चाहिए था, सी बाद में आना चाहिए था, लेकिन फिर भी आप देख लीजिए 1 2 4 सही है, जहां 1 2 4 हो वो आपका करेक्ट आंसर है। Next one, with reference to the difference between the culture of Rigvedic Aryans and the Indus Valley people, which of the following statements is are correct? इसमें देखिए कि डिफरेंस देखना है कि ऋग्वैदिक आर्यों के जो संस्कृति थी और इंडस वैली लोगों की जो, अ, सभ्यता थी उसमें क्या डिफरेंस था। ठीक है, Rigvedic Aryans use to coat of mail and helmet in Warfare, whereas the people of Indus Valley civilization did not leave any evidence of using them. वार में क्या करते थे, कैसे करते थे हड़प्पा के लोग, क्या पहनते थे सुरक्षा प्रोटेक्शन के लिए पता नहीं है, लेकिन ऋग्वैदिक आर्यंस निश्चित रूप से वो क्या करते थे, वो कवच पर पहनते थे, अपने सर को कवर करते थे। सो पहला तो सही है। दूसरा, Rigvedic Aryans knew gold, silver and copper. Rigvedic Aryans सोना, चांदी और तांबा जानते थे। Indus Valley people only copper and iron. Iron तो जानते ही नहीं थे, इसलिए दूसरा गलत हो गया। तो दूसरा गलत हो गया तो आप देखिए ऐसे दो सब में है तो इस तरीके से आंसर बन जाएगा, लेकिन फिर तीसरा भी देख लेते हैं। Rigvedic Aryans had domesticated the horse, whereas there is no evidence of Indus Valley people having, having been aware of this animal. बिल्कुल गलत है, अवेयर तो थे, थोड़ा बहुत तो हॉर्स के बारे में टेराकोटा फिगरिन्स मिल रही है, इसलिए तीसरा भी गलत है। So correct answer is A, only one. Next, match list 1 with list 2. सूची 1 को सूची 2 से मिलाइए and select the correct answer using the codes given below the list. नीचे का जो कोड दिया है उसमें देखिए, एक तरफ लोथल, कालीबंगा, धौलावीरा, बानावली है, दूसरी तरफ प्लाउड फील्ड है, डॉकयार्ड, टेराकोटा रेप्लिका फ्लाउ है एंड इंस्क्रिप्शन है। तो याद रखिएगा लोथल से डॉकयार्ड मिलता है तो ए का 2 होगा, ए का 2 सिर्फ लास्ट में है, डी वाले में है। ए का 2 कालीबंगन, कालीबंगन में क्या मिला है कि याद रखिएगा प्लाउड फील्ड का एविडेंस मिला है तो बी का 1 होगा, ए की 2 बी का 1। उसके बाद धौलावीरा में इंस्क्रिप्शन का एविडेंस मिला है तो सी का 4 हो गया, सी का 4 हो गया। D Banawali terracotta replica of plough और डी का 3 होगा, डी का 3 होगा। ये देखिए बी ऑप्शन होगा, लेकिन यहाँ ऑप्शन गलत हो गया है, मिसप्रिंट हो गया है। यहाँ आप ऐसे मिला लीजिए, बी में सी के जगह 4 लाना है और, और डी के जगह 3 लाना है, वो थोड़ा सा गलत हो गया है, प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो आप देख लीजिए, ये बहुत ही कॉमन फैक्ट्स है, आपको पता है कि धौलावीरा में इंस्क्रिप्शन मिला है, बनावली में टेराकोटा रेप्लिका फ्लाउ मिला है, कालीबंगन में प्लाउड फील्ड मिला है, लोथल में डॉकयार्ड मिला है। Next, which of the following characterizes The people of Indus civilization, they possess great places and temples. लगता है ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है क्योंकि पहले इसको बता दिया गया है। They possess, they possessed great palaces and temples, गलत है। They worshipped both male and female deities, सही है। They employed horse drawn chariots in warfare, ये भी गलत है, तो इसलिए इसका 2 सही है, B is correct answer. 7 भी रिपीटेड है, ये भी रिपीट हो गया है। Uh, regarding the Indus Valley civilization, consider the following statement. It was predominantly secular civilization and the religious element, though present, did not dominate the scene. तो 1 is correct. During this period cotton was used for manufacturing textiles in India, ये भी सही है। तो कॉटन का इस्तेमाल इंडस वैली में हो रहा था और धर्म तो था लेकिन सेकुलर नेचर का था, कहीं डोमिनेट नहीं करता था। तो 1 2 सही है, इसलिए सी इज करेक्ट आंसर। तो आपने इतना क्वेश्चन देखा और इस तरह से हमने लगातार इंडस वैली सिविलाइजेशन पर क्वेश्चन किया है। इन क्वेश्चंस को आप देखेंगे तो आपको निश्चित रूप से सिविल सर्विस के एग्जाम में काफ़ी सहूलियत मिलेगी। और इसके साथ कुछ एनसीईआरटी की किताबें पढ़ लीजिए, लेक्चर को देख लीजिए, निश्चित रूप से आपको दिक्कत नहीं होगी। तो इस सेशन में इतना ही। Thank you, take care.